नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं, आप अपने जीमेल या गूगल अकाउंट में रिकावरी फोन नमबर एड या रिमूब किस सरह से कर सकते हैं यह प्रोसेस बहुत ही इजी है, तो वीडियो को अन तक देखिना, वीडियो पसंद आती है, तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, तो चलो वीडियो सुरू करते हैं जीमेल या गूगल अकाउंट में रिकावरी फोन नमबर एड या रिमूब करने के लिए सबसे पहले आपको अपने जीमेल को ओपन कर लेना है, जीमेल में उसी गूगल अकाउंट से आपको साइन इन कर लेना है, जिसमें आपको रिकावरी फोन नमबर को एड या करना है अब आपको अपने profile icon पर click करना है इसके बाद manage और google account पर click करना है अब personal info पर click करना है थोड़ा सा scroll down करना है और phone वाले option पर click करना है अब आपके सामने इस तरह का interface so होता है तो आपको recovery phone number add करने के लिए add now पर click कर लेना है अब आप verify its you वाले page पर आ जाते हो तो आपको अपना password यहाँ पर type करना है और next पर click कर लेना है अपने नए वाले phone number को यहाँ पर type कर लेना है और next पर click कर लेना है अब get code पर click करना है तो google आपके नए वाले mobile number पर एक code send करता है उसे आपको यहाँ पर type कर लेना है और verify पर click कर लेना है तो अब हमारा नए वाला phone number हमारे google Google account या Gmail account में successfully add हो चुका है यानि हमारा phone number successfully update हो चुका है आप अपने Google account या Gmail में एक से अधिक phone number को आसानी से add कर सकते हो अगर आपको अपने recovery phone number को अपने Gmail या Google account से remove करना है तो इस छोटे से arrow वाले icon पर click करना है फिर delete वाले icon पर click करना है अब आपके सामने इस तरह का एक pop-up so होता है तो कभी-कभी Google आपको अपना password भी मांग सकता है तो आपको password को type कर लेना है और next पर click कर लेना है anyways अब आपको remove number पर click कर लेना है तो अब आपका recovery phone number आपके Gmail या Google account से successfully removed हो चुका है जैसा कि आप अपने screens पर देख पा रहे हो तो आप अपने Gmail या Google account से recovery phone number को आसानी स आपके add या remove कर सकते हो anyways अगर आपको कोई problem है इस topic के regarding तो मुझे comment section में बता देना या Instagram पर मुझे follow करके DM कर देना मैं आपके प्रस्तों के उत्तर जरूर दूँगा so I hope this video is helpful for you please do subscribe thanks peace out